आप सभी को मेरा नमस्कार है। आज मैं राजमा बनाने जा रही हूँ। बहुत ही टेस्टी राजमा है ये, जो कि रोटी और चावल किसी के साथ खाइए, बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। एक कप मैंने राजमा रात भर पानी में भिगो कर रख दिया था। सुबह इसको मैंने प्रेशर कुकर में डाला है साफ़ करके, साथ ही एक तेज़पत्ता, दो दालचीनी के टुकड़े, दो लौंग, आधा चम्मच नमक और इसमें मैंने तीन कप पानी मिला दिया है। इसको बॉईल अच्छे से करेंगे। एक सीटी लगने के बाद फ्लेम को थोड़ा लो कर देंगे तो राजमा अच्छे से बॉईल हो जाएगा। बॉईल होने में भी 10 से 15 मिनट अच्छे से लग जाता है। सरसों का तेल गर्म होने के बाद आधा चम्मच इसमें जीरा डाल दिया है। साथ ही इसमें एक लहसुन पूरा कटे हुए डाल दिए हैं। तीन प्याज है वो कटे हुए इसमें डाल करके इसको फ्राई करेंगे। आधा चम्मच इसमें हल्दी मिला देंगे। इधर मैंने दो टमाटर लिया है। साथ ही इसमें हरी मिर्च और अदरक भी डाल देंगे। एक इंच अदरक लिया है। इसका पेस्ट बना लेंगे। प्याज अच्छे से भुन जाएँगी, तब उसमें ये पेस्ट मिला देंगे। साथ ही एक चम्मच राजमा मसाला, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। डाल करके इसको फ्राई करेंगे थोड़ा। राजमा के रंग अच्छे आए, इसके लिए आधा चम्मच इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, एक चौथाई चम्मच आमचूर पाउडर भी डालेंगे। इन सबको अच्छे से चला लेंगे। नमक डाल देंगे, नमक पहले भी डाले थे, इस हिसाब से नमक मिलाएँगे। बॉईल किया हुआ राजमा इसमें डाल देंगे छान करके।
तीन से चार मिनट चलाने के बाद दो राजमा के पानी बचे हैं, छानने के बाद वही पानी को इसमें डाल देंगे। राजमा तैयार हो गया है, जो खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। इसे दो से चार मिनट तक बॉईल अच्छे से होने देंगे। video को अंत तक देखने के लिए thank you so much.